हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के द्वारा दी जाने वाली गतिविधि पत्रक नंबर 43 करेंगे, जो कि Class6to8 की है। ये एक्टिविटी शीट दो जो आपको दी जा रही है, ये सिक्स क्लास, सेवेंथ क्लास और एट्थ क्लास के लिए कॉमन है। आज की एक्टिविटी शीट का विषय है hindi. आप अपनी hindi की नोटबुक में इस एक्टिविटी शीट को कर सकते हैं। ये एक्टिविटी शीट टेंथ मार्च 2022 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की एक्टिविटी शीट। जैसे कि आपको पता है कि अभी आपका पठन अभियान चल रहा है, तो आपको हमेशा hindi की वर्कशीट में कोई कविता दी जाती है या कहानी दी जाती है। तो आज की जो एक्टिविटी शीट है उसके अंदर एक कविता दी गई है, एक भारत श्रेष्ठ भारत, तो उसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं आज की एक्टिविटी शीट। कविता का शीर्षक क्या है? एक भारत श्रेष्ठ भारत। मतलब कि सारा जो भारत में अलग-अलग धर्म जाति सब कुछ अलग-अलग होने के बाद भी भारत एक है और भारत कैसा है? श्रेष्ठ है, मतलब कि महान है। देखो क्या कहा गया है, एक भारत श्रेष्ठ भारत, ज्ञान सिंधु विवेक भारत, विश्व के मानस पटल पर है सुनहरा लेख भारत। देखो क्या कहा जा रहा है कि एक भारत, चाहे भारत में अलग-अलग धर्म हो, अलग-अलग ज्ञान हो, अलग-अलग तरह की बहुत सारी बातें हो, लेकिन उसके बाद भी भारत क्या है? सुनहरा भारत क्या है? श्रेष्ठ भारत है। इसका लेख क्या लिखा गया है? सुनहरा लेख लिखा गया है इसका ना। अनेकता में एकता का दीप निष्दिन जल रहा है, कि बहुत सारी अनेकता होने के बाद भी यहाँ पर एकता है। उसका जो द्वीप है वो क्या है? निष्दिन मतलब डेली क्या है वो जल रहा है, दिन और रात वो जल रहा है। विशिष्ट शक्ति संपदा का स्वर्ण पक्षी पल रहा है, मतलब विशिष्ट शक्ति, एक विशेष प्रकार की शक्ति है इसकी संपदा में, जिसका क्या है, एक स्वर्ण पक्षी यहाँ पर पल रहा है। मतलब इसका कहने का मतलब है कि इतनी यहाँ पर संपदा है, इतना खनिज यहाँ पर है, तो वो क्या है दिन ब दिन बढ़ रहा है। चिर सनातन काल से समृद्धि का अतिरेक भारत, विश्व के मानस पटल पर सुनहरा लेख है भारत। मतलब इसकी समृद्धि मतलब कि इसके अंदर इतना कुछ समाया हुआ है कि जो कभी खत्म नहीं होने वाला है। तो ऐसा एक सुनहरा लेख विश्व के जो जहाँ पे मानस पटल मतलब कि जो लेख लिखे गए हैं ना, वहां पर एक सुनहरा लेख लिखा गया है भारत से रिलेटेड। ठीक है, अब देखो आगे क्या कहा गया है, भगत का, आजाद का, सुभाष चंद्र बोस का। तो यहाँ पे स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में बात की गई है। लाल बाल और पाल का, स्वराज्य के उद्घोष का, स्वतंत्रता की राह में क्रांति का अभिषेक भारत, भारत के मानस पटल पर, विश्व के मानस पटल पर सुनहरा लेख भारत का। तो यहाँ पे सारे स्वतंत्रता सेनानियों के नाम लिखे गए हैं, जरूर आपने ये नाम सुने होंगे। अब लाल बाल और पाल, इनका पूरा नाम क्या है, देखो ये आप सोचो और इसको मुझे कमेंट करके बताओ। ये बहुत फेमस है लाल बाल और पाल, कि इनका नाम क्या है ये आप कमेंट करके बताइएगा। अगर आपका सही हुआ तो ठीक है, अदरवाइज मैं एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें इसको आपका इन तीनों का नाम पूरा बताऊंगी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। गीता की, गुरु ग्रंथ की, वेद और पुराण की, देखो यहाँ पे सब जो भी भगवान द्वारा लिखी गई जो किताबें हैं उनके बारे में दिया गया है। गीता की, गुरु ग्रंथ की, वेद की, पुराण की, बुद्ध की, महावीर की, अवेस्ता की, कुरान की। अवेस्ता क्या है? पारसियों द्वारा जो लिखी गई किताब है, भगवान द्वारा लिखी जो गई जो किताब है उसका नाम है कुरान की। हर धर्म की सुरभित पवन, पावन बना परिवेश भारत, विश्व के मानस पटल पर सुनहरा लेख है भारत। देखो कितना मतलब बताया गया, कितना डीपली बताया गया है। गांधी का सत्याग्रह, अंबेडकर की कीर्तियां, कलाम और गफ्फार की संभावन की नीतियां, महानतम विभूतियों का विश्व में उल्लेख भारत, मानव के मानस पटल पर विश्व, विश्व के मानस पटल पर सुनहरा लेख है भारत। देखो कितना अच्छा है, इसकी मीनिंग समझो कि यहाँ पे सब जो स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन्होंने भारत के लिए कुछ भी किया था, उनका यहाँ पर नेम है। राज्य का और क्षेत्र का जो भूल कर विभेद हम, भाषा और प्रदेश का करें नहीं जो भेद हम। देखो क्या कह रहे हैं कि हर राज्य अलग है, हर क्या है क्षेत्र अलग है, उसको हमें भूलना है। भाषा अलग है, प्रदेश अलग है, उसमें हमें भेद नहीं करना है। पुनः विश्व गुरु बनेगा श्रेष्ठ निर्मल नेक भारत। वापस से क्या होगा, पहले गुरु माना जाता था क्योंकि हर जो स्टार्टिंग है ना पढ़ाई की वो भारत में ही हुई थी। यहाँ पे अलग अलग बहुत बड़ी बड़ी पाठशालाएं थी, बहुत बड़ा मतलब गुरु क्षेत्र माना जाता था। ये तो वापस से यही गुरु क्षेत्र बनेगा, विश्व के मानस पटल पर सुनहरा लेख है भारत। आगे देखो क्या कहा गया है, एक भारत श्रेष्ठ भारत, ज्ञान सिंधु विवेक भारत। विवेक मतलब ज्ञान, मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा समझदारी हो ना, ज्ञान भारत। विश्व के मानस पटल पर सुनहरा लेख है भारत। देखो कवि कौन है इसके, विकास पांडे है। सोना सौजन्य किसके द्वारा दी गई है, कविता कोश के द्वारा दी गई है। तो देखो यहाँ पे पूरा दिखाया गया कि हर तरह के यहाँ पे किस तरह के क्या क्या फेमस है, सब चीज़ देखो यहाँ पे इस मैप में आपको दिखाई जा रही है। कितना ही अच्छी है, बहुत डीपली है इस पोएम को अगर आप समझोगे तो बहुत मीनिंगफुल है। अब देखो इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, क्योंकि आज का हमारा टॉपिक क्या है, एक भारत श्रेष्ठ भारत, तो उसी से रिलेटेड आज की वर्कशीट है और उसी से रिलेटेड हमारे क्वेश्चन आंसर है। तो देखो क्वेश्चन नंबर वन, इस लेख में जिन शब्दों के अर्थ और उच्चारण में आपको कठिनाई हुई है उन शब्दों की सूची बनाइए, अपने शिक्षक शिक्षिका या परिवार के सदस्यों के साथ उनके अर्थ और उच्चारण पूछकर उनका अभ्यास करें। तो इसके अंदर काफ़ी डिफिकल्ट वर्ड्स थे जिनका मतलब बोलने में तकलीफ हुई है या फिर हमें इनका अर्थ नहीं पता। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर, जैसे कि श्रेष्ठ, श्रेष्ठ का मतलब होता है महान। नंबर टू पर है समृद्धि, समृद्धि मतलब समृद्ध होने का भाव, मतलब कि पूरी तरह से परिपूर्ण होने का भाव। तीन पर देखिए अतिरेक, अतिरेक का मतलब होता है आवश्यकता से अधिक, अतिरेक का मीनिंग होता है आवश्यकता से अधिक। फोर्थ है अवेस्ता, अवेस्ता का था पारसियों की एक धर्म पुस्तक है। अवेस्ता क्या है, पारसियों की एक धर्म पुस्तक है। नंबर पांच पर है सत्याग्रह, सत्य हेतु किया गया हट, मतलब सत्य के लिए की गई जो लड़ाई होती है उसे हम सत्याग्रह कहते हैं। और नंबर सिक्स पर है उद्घोष, उद्घोष का मतलब होता है तेज आवाज में की गई पुकार, मतलब हम जोर से लगाकर कुछ आवाज करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, उद्घोष कहते हैं। तो ये कुछ शब्द जो तो जो थोड़े से मुश्किल लगे थे तो उनका हमने मीनिंग भी देख लिया और उनको हमने समझ भी लिया। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखो क्या कहा गया है, एक भारत श्रेष्ठ भारत विषय पर एक कविता अथवा चित्रों का संकलन कोलाज बनाइए और अपनी कक्षा के साथ साझा कीजिए। तो आप क्या कर सकते हैं, एक भारत श्रेष्ठ भारत पर एक कविता लिख सकते हैं, या फिर क्या करिएगा, अलग-अलग चित्र लेकर आइएगा। जो आता है ना भारत का एक अलग-अलग चित्र मिल जाएगा आपको, उसमें अलग-अलग देश के, सॉरी अलग-अलग राज्य के कुछ-कुछ विशेष बातें दी गई होंगी, तो उससे रिलेटेड या तो कोलाज बना लीजिएगा आप, या एक कविता। तो कविता मैं आपको करवा देती हूँ, कोलाज आप खुद बना लीजिएगा। दोनों में से कोई एक काम करना है, जो भी आपको ईजी लगता है वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं एक अच्छी सी कविता एक भारत श्रेष्ठ भारत पर। देखिए एक छोटी सी कविता लिखी गई है, बड़ी प्यारी है, उसे हम देखते हैं। आंसर नंबर टू है ये। त्योहारों का देश है मेरा, इस पर मुझे है अभिमान। लोहड़ी, ईद, दिवाली, क्रिसमस, ये उत्सव भारत की है शान। त्योहारों की एकता में महक, भाईचारा मेरे देश का ईमान। एक भारत श्रेष्ठ भारत, यह है हिंदुस्तान की पहचान। तो देखो कुछ अपने शब्दों में बनाई है, आप इससे अच्छी और भी कविता बना सकते हैं। अपने शब्दों का यूज़ करके आप और भी अच्छी कविता बनाने की कोशिश कीजिएगा। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है कि आप इस तरह की कोई कविता बना सकते हैं, इसमें और भी इंक्लूड कीजिए। मैंने सिर्फ चार लाइनें यूज़ की हैं, आप और भी लाइनें बनाकर अच्छी सी और कविता इसको बना सकते हैं। इसी को आगे बढ़ा सकते हैं या इसी को ही रिपीट कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगता है। तो ये है हमारा सेकेंड क्वेश्चन का आंसर। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर तीन में देखो क्या कहा गया है, आप अपनी कक्षा के किसी एक साथी के साथ मिलकर एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत दिल्ली के साझेदार राज्य सिक्किम के इतिहास, संस्कृति, भाषा के विषय में और अधिक जानकारी एकत्रित कीजिए और अपनी कक्षा में प्रस्तुति दीजिए। तो आपको क्या करना है, कुछ लाइंस याद करनी है जिसमें आपको उसका इतिहास पता चले, उसकी संस्कृति पता चले और उसकी भाषा के बारे में पता चले। तो वही कुछ लाइंस याद कीजिएगा और अपनी क्लास में अपने टीचर को सुनाइएगा। और उसको ईजी के लिए ईजी कुछ ईजी लाइनें मैंने आपके लिए ढूंढ कर रख दी जिसमें हमें ये सब बातें नोट हो जाएंगी, तो वही आप अपनी क्लास में सुना भी सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ मिलकर, या अपने टीचर को रिटर्न में आप दिखा भी सकते हैं, अपने नोटबुक पे कर भी सकते हैं। तो आइए करना क्या है, पहले इनको लिख लीजिएगा जिससे कि आपको याद करना बाद में आसान हो जाए। तो आइए देखते हैं थर्ड क्वेश्चन का आंसर। तो देखिए इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। संविधान के अड़तीसवें संशोधन के अनुसार 26 अप्रैल 1975 को सिक्किम भारत का 22वां राज्य बना था। तो कब बना था, हमने इतिहास लिखा कि 26 अप्रैल 1975 को 22वां राज्य बना था। ये सिक्किम पूर्वी हिमालय में स्थित एक छोटा सा पहाड़ी राज्य है। इसके उत्तर पूर्व में तिब्बत, पश्चिम में नेपाल और पूर्व में भूटान तथा दक्षिण में बंगाल है, पश्चिमी बंगाल है। तो ये लाइनें आप इसके इतिहास के बारे में लिख देंगे। उसके बाद देखो, सिक्किम भारत का एकमात्र राज्य है जहां मंदिर, मस्जिद, चर्च और गुरुद्वारे की देखरेख एक अलग मंत्रालय करता है, मतलब अलग मंत्रालय करता है यहाँ पे।
थर्ड में देखो क्या लिखेंगे, नेपाली सिक्किम की प्रमुख भाषा है। नेपाली जो है वो सिक्किम की प्रमुख भाषा है। सिक्किम में प्राय अंग्रेजी और हिंदी भी बोली और समझी जाती है। यहाँ की अन्य भाषा भूटिया, जोखा आदि भाषाएं शामिल है। अन्य भाषाओं में कौन सी? भूटिया और जोखा आदि शामिल है। तो इस तरह से और भी लाइनें आप इंक्लूड कर सकते हैं। नेट से सर्च कीजिए, मुझे क्योंकि आपको रिटर्न में लिखना है इसलिए मैंने शॉर्ट में से शॉर्ट लिखवाया है आपको। अब आप इसको याद करके अपने क्लास में सुनाइएगा, पहले लिख लीजिएगा। तो इस तरह से आप अपनी एक्टिविटी शीट को कंप्लीट कीजिए। अगर इस तरह से आपको मेरा समझाने से समझ आता है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कर दीजिए, जिससे वो भी इन वर्कशीट को आसानी से समझ सके। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ प्लीज़ अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। Thank you guys.